सब्सक्राइब करें Filmy Girlfriend को बेहतरीन मूवीज देखने के लिए।
फिल्म की शुरुआत में हम 21 साल की एक लड़की एना स्टील से मिलते हैं, जो इंग्लिश लिटरेचर की छात्रा है। उसकी रूममेट केट जर्नलिज्म की स्टूडेंट है। केट को अपने कॉलेज प्रोजेक्ट के लिए एक बड़े बिजनेसमैन क्रिश्चन ग्रे का इंटरव्यू लेना था, लेकिन तबीयत खराब होने के कारण वह अपनी जगह एना को भेज देती है और सवालों की एक लिस्ट उसे दे देती है। एना ने पहले कभी किसी का इंटरव्यू नहीं लिया था, इसलिए वह थोड़ी नर्वस महसूस कर रही थी। जब एना ग्रे एंटरप्राइजेज की बिल्डिंग में पहुंचती है तो क्रिश्चन उसे कहता है कि उसके पास केवल दस मिनट है। इंटरव्यू के दौरान एना आत्मविश्वास से नहीं बोल पाती, जिससे क्रिश्चन उसे मासूम और अलग सा पाता है। एना सवालों को कागज से पढ़कर पूछने लगती है, जिनमें एक सवाल यह भी होता है कि क्या वह गे है। इस सवाल पर क्रिश्चन उसे जवाब देता है कि नहीं, वह गे नहीं है। एना की घबराहट के कारण वह ज्यादा सवाल नहीं पूछ पाती और केवल चार सवालों के बाद लौट आती है। क्रिश्चन इंटरव्यू के कागज ले लेता है और बाद में उसके सभी सवालों के जवाब ईमेल कर देता है, जिससे केट काफी खुश होती है। केट के पास क्रिश्चन की कोई तस्वीर नहीं थी जो उसे इंटरव्यू में जोड़ सके। अगले दिन एना अपनी नौकरी पर जाती है, जहां वह एक हार्डवेयर स्टोर में काम करती है। संयोग से क्रिश्चन भी वहां कुछ सामान खरीदने के लिए आता है। बातचीत के दौरान एना उसे बताती है कि केट के पास उसकी कोई फोटो नहीं है। इस पर क्रिश्चन उसे अपना विजिटिंग कार्ड देता है और कहता है कि वह उसे अगले दिन सुबह दस बजे से पहले कॉल कर सकती है, ताकि फोटो के लिए समय तय किया जा सके। अगले दिन केट और एना क्रिश्चन ग्रे की तस्वीरें लेने के लिए उसके पास जाते हैं। फोटोशूट के बाद क्रिश्चन एना को कॉफी पर ले जाता है। वह उससे पूछता है कि क्या उसका कोई बॉयफ्रेंड है, जिस पर एना जवाब देती है कि नहीं। इसके बाद क्रिश्चन उसकी फैमिली के बारे में पूछता है और एना बताती है कि उसके पिता की मृत्यु उसके बचपन में ही हो गई थी और उसकी मां अब तक चार बार शादी कर चुकी है। क्रिश्चन उससे मजाक में पूछता है कि क्या वह भी अपनी मां की तरह रोमांटिक है। एना कहती है कि वह इंग्लिश लिटरेचर की छात्रा है, इसलिए रोमांटिक होना उसकी मजबूरी है। ये बातें सुनकर क्रिश्चन का मूड बदल जाता है और वह कॉफी खत्म किए बिना ही एना को बाहर छोड़ने की पेशकश करता है। एना उससे पूछती है कि क्या उसकी कोई गर्लफ्रेंड है। इस पर क्रिश्चन कहता है कि वह गर्लफ्रेंड से नहीं बनाता। एना उससे विदा लेकर चली जाती है। बाद में अपने व्यवहार के लिए खेद जताते हुए क्रिश्चन एना को माफी के तौर पर किताबें भेजता है। एना केट से कहती है कि किताबें महंगी है और वह उन्हें नहीं रख सकती। उसी रात केट एना को पार्टी के लिए दोस्तों के साथ एक बार में ले जाती है, जहां एना काफी ड्रिंक कर लेती है। नशे में वह क्रिश्चन को कॉल करती है और कहती है कि वह उसकी किताबें वापस भेज रही है। एना की आवाज सुनकर क्रिश्चन को एहसास होता है कि उसने ड्रिंक की है और वह बार में पहुंच जाता है। इस दौरान एना का एक दोस्त उसे किस करने की कोशिश करता है, लेकिन क्रिश्चन उसे रोक देता है। एना ने बहुत ज्यादा पी रखी होती है, जिससे वह गिरने लगती है। क्रिश्चन उसे अपने होटल में ले जाता है और उसका ध्यान रखता है।
इसके बाद एना क्रिश्चन के प्रति आकर्षित हो जाती है, लेकिन क्रिश्चन उसे बताता है कि वह तब तक उसके साथ कोई फिजिकल रिलेशन नहीं बनाएगा जब तक वह उसका एक कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं कर लेती। एना को उसकी बातें समझ में नहीं आती, लेकिन वह उससे विदा लेती है। एलिवेटर में वे दोनों पहली बार किस करते हैं। रात में एना की नौकरी खत्म होने पर क्रिश्चन का ड्राइवर उसे लेने आता है और क्रिश्चन उसे अपने हेलीकॉप्टर से अपने घर ले जाता है। वहां वह एना से एक एग्रीमेंट साइन करवाता है जिसमें लिखा होता है कि वह किसी को भी क्रिश्चन के बारे में कुछ नहीं बताएगी। इसके बाद क्रिश्चन उसे बताता है कि वह रोमांस में विश्वास नहीं रखता और उसके संबंध का स्वाद अलग है। वह एना को अपने प्ले रूम में ले जाता है जहां लाल रंग की लाइट्स और कई तरह के एडल्ट टॉयज रखे हुए थे। क्रिश्चन कहता है कि अगर एना उसके साथ रिश्ते में रहना चाहती है तो वह इन टॉयज का इस्तेमाल उसके साथ करेगा। एना यह जानती है कि यह सब पेनफुल हो सकता है और वह कहती है कि उसे ये सब क्यों मानना चाहिए। इस पर क्रिश्चन जवाब देता है कि उसे पाने के लिए उसे ये सब सहना पड़ेगा। एना बताती है कि उसने कभी इस तरह का अनुभव नहीं किया है, जिससे क्रिश्चन हैरान हो जाता है और पूछता है कि क्या वह अब तक वर्जिन है। एना कहती है कि हाँ, और क्रिश्चन उसे अपने कमरे में ले जाता है जहां दोनों पहली बार फिजिकली क्लोज होते हैं और एना अपनी वर्जिनिटी खो देती है। इस तरह उनके रिश्ते में एक नया मोड़ आता है। अगले दिन क्रिश्चन एना से कहता है कि अगर वह उसके साथ रिश्ता रखना चाहती है तो उसे सबमिसिव बनना होगा, क्योंकि उसे रिलेशनशिप में डोमिनेंट रहना पसंद है। वह उसे बताता है कि एक सबमिसिव बनने पर उसे कई तरह के इनाम मिल सकते हैं। एना पूछती है कि क्या इसका मतलब है कि वह उसकी गुलाम बन जाएगी। इस पर क्रिश्चन विषय बदल देता है, लेकिन एना कहती है कि वह घर जाना चाहती है। रास्ते में एना उससे पूछती है कि वह ऐसा क्यों है। क्रिश्चन बताता है कि बचपन में उसकी मां की एक दोस्त के साथ उसका एक रिश्ता था जिसमें वह छह साल तक सबमिसिव रहा। उसी अनुभव ने उसकी रिलेशनशिप की पसंद को प्रभावित किया। आज क्रिश्चन उसे घर छोड़ते समय कॉन्ट्रैक्ट दे देता है जिसे एना को साइन करना है। कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होता है कि सबमिसिव को डोमिनेंट की हर बात माननी होगी, बिना अनुमति के उसे टच नहीं कर सकती और उसे हमेशा सर कहकर बुलाएगी। यदि वह किसी भी नियम को तोड़ने की कोशिश करती है तो डोमिनेंट अपनी मर्जी से उसे सजा दे सकता है। यह सब पढ़ने के बाद एना उसे मैसेज करके गुड बाय बोल देती है। उस रात क्रिश्चन एना के अपार्टमेंट पर आ जाता है और उससे कॉन्ट्रैक्ट के बारे में पूछता है। एना बताती है कि वह साइन करने के लिए अभी मानसिक रूप से तैयार नहीं है। हालांकि क्रिश्चन उसे पसंद करने लगा है, फिर भी वह अपनी शर्तें पूरी करवाना चाहता है। वह जाने लगता है, लेकिन एना उसे रुकने के लिए कहती है। इस पर क्रिश्चन कहता है कि वह कभी किसी लड़की के साथ सोता नहीं है। अगले दिन एना क्रिश्चन को मैसेज करती है और कॉन्ट्रैक्ट पर चर्चा के लिए एक फॉर्मल बिजनेस मीटिंग की मांग करती है। क्रिश्चन इसके लिए सहमत हो जाता है। मीटिंग के दौरान एना कॉन्ट्रैक्ट में से कुछ एडल्ट टॉयज वाले हिस्से कटवा देती है जिनसे वह असहज महसूस करती है।
इसके बाद एना कहती है कि वह कॉन्ट्रैक्ट को दोबारा पढ़कर अपनी प्रतिक्रिया देगी। जब क्रिश्चन उसे बाहर छोड़ने आता है तो वह एना की पुरानी गाड़ी को देख लेता है। एना की ग्रेजुएशन के दिन क्रिश्चन चीफ गेस्ट के रूप में वहां आता है। बाद में वे दोनों क्रिश्चन के घर जाते हैं, जहां वह उसे एक नई गाड़ी गिफ्ट करता है। हालांकि एना अभी तक कॉन्ट्रैक्ट साइन करने को लेकर अनिश्चित महसूस कर रही थी और क्रिश्चन को खोना नहीं चाहती थी। अगले दिन क्रिश्चन उसे अपने परिवार से मिलवाने ले जाता है। वहां एना क्रिश्चन की मां को बताती है कि वह अपनी मां से मिलने जॉर्जिया जा रही है। यह सुनकर क्रिश्चन नाराज हो जाता है क्योंकि एना ने उसे पहले से नहीं बताया था। एना क्रिश्चन से पूछती है कि वे एक सामान्य जोड़े की तरह क्यों नहीं रह सकते, लेकिन क्रिश्चन इस पर कोई स्पष्ट जवाब नहीं देता। क्रिश्चन उसे जॉर्जिया जाने से रोकने की कोशिश करता है, पर एना अपनी मां से मिलने चली जाती है। अगले दिन क्रिश्चन भी जॉर्जिया पहुंचकर उसे सरप्राइज देता है। वहां दोनों एक डेट पर जाते हैं, लेकिन अचानक क्रिश्चन का मूड खराब हो जाता है और वह वापस सिएटल चला जाता है। एना भी बाद में लौटकर क्रिश्चन के पास आ जाती है। वापस आने पर क्रिश्चन एना को अपने प्ले रूम में बुलाता है। वहां वह उस पर एडल्ट टॉयज का इस्तेमाल करता है। एना क्रिश्चन से पूछती है कि वह उसे टच क्यों नहीं करने देता और उसे इस तरह गुलाम क्यों बनाकर रखना चाहता है। क्रिश्चन जवाब देने से इनकार करता है। एना उससे सबसे सख्त पनिशमेंट देने के लिए कहती है और क्रिश्चन उसे बेल्ट से पनिशमेंट देता है। इस पर एना कहती है कि अब वह भी उसे टच नहीं कर सकती और वह रोती हुई वहां से चली जाती है। एना उससे कहती है कि वह यह सब इसलिए कर रही थी क्योंकि उसे क्रिश्चन से प्यार हो गया है। क्रिश्चन जवाब देता है कि वह उससे प्यार नहीं कर सकती। अगले दिन एना उसके गिफ्ट से लौटाकर चली जाती है। इस रिलेशनशिप के टूटने के बाद दोनों ही दुखी रहते हैं, लेकिन फिर भी एक दूसरे से बात नहीं करते और यही मूवी खत्म हो जाती है।